नमस्कार, डीएनएक्स गोठ गॉसिप में स्वागत है फिर से एक बार आपका। आज के गोठ गॉसिप की पहली कड़ी, गोलमाल है भाई सब गोलमाल है। आवास योजना पर ग्रहण और जवाब में झुग्गी की डुगडुगी। प्रदेश में आजकल राजनीति भी बड़ी रोमांचक मुद्रा में है। कोरोना काल है, सावन है और गोबर तिहार भी है। एक किलो गोबर के बदले दो किलो चावल देने वाले इस समृद्ध प्रतीत राज्य की राजनीति में पढ़ाए जाने वाला अध्याय कुछ और है। कक्षा में पूछे जाने वाले प्रश्न अलग हैं, प्रश्नों का जवाब उससे भी अलग है और पढ़ाते हुए टीचर के समक्ष छात्र कुछ अलग ही प्रश्न करता है। ऐसे ही गॉसिप गोठ की टीम ने देखा, छत्तीसगढ़ में गौधन न्याय योजना और गोबर खरीदी योजना चल रही है बड़े पैमाने पर। गोबर खरीदी योजना के बीच एक बहन ने राखी और दारू संबंधी प्रश्न उछाल दिया। जिनके हिस्से जवाबदेही बनता है उन्होंने जवाब में लुगरा भेज दिया। लुगरा भेजने के साथ उन्होंने यह प्रश्न भी उठा दिया कि आप ये प्रश्न अपने इर्द गिर्द लोगों से क्यों नहीं करती, आप और प्रश्न करके अन्य छात्रों को क्यों नहीं जगाती। इतना सुनते ही भैया और भी लोग जाग गए। अब जागे हुए लोगों ने राज्य में प्रधानमंत्री आवास योजना पर ग्रहण लगने का मुद्दा उठा दिया। बाकायदा विपक्ष ने एक सवाल उछाल दिया, प्रधानमंत्री आवास योजना पे ग्रहण लगा हुआ है, राज्य ने अपने हिस्से का पंद्रह सौ चौवन करोड़ रुपए की राशि नहीं दी। सत्ता पक्ष भी कहाँ चूकने वाला, प्रश्न कुछ और उछाल दिए, सिलेबस से हट के उत्तर दे दिया। तुरंत सत्ता पक्ष ने जवाब दिया, आपके शासनकाल को देखो, आपके शासनकाल में प्रदेश झुग्गी बस्तियों वाला राज्य बन गया था। वाह भाई, गजब गोठ, गोलमाल है भाई सब गोलमाल है। अब आगे बढ़ते हैं। एक को मिलने की खुशी तो दूसरे को खोने का गम। क्या है भैया ये? भैया जी लोगों में कुछ चेहरे में जहां खुशी दिखाई दे रही है, वहीं कुछ बड़े चेहरे बड़ा दुखी दिखाई दे रहे हैं। न सिर्फ ये बड़े चेहरे दुखी दिखाई दे रहे हैं, वरन इनके इर्द गिर्द की चौकड़ियों के चेहरे से भी हवाइयाँ बुझी हुई है। दरअसल राज्य में निगम मंडल में उन चेहरों को जगह मिली है जो अनेक पैमानों पे अपने आप को प्रूफ कर पाए। अब भैया निगम मंडल में जिन चेहरों को जगह मिली है उन चेहरों में संतुष्टि का भाव दिखाई देता है। वहीं जिन विभाग के निगम मंडलों में जगह मिली है उस विभागीय मंत्री जी और उनके आसपास के लोगों के चेहरों में हवाइयाँ उड़ी दिखाई देती है। ये चर्चा का विषय। पर ये क्यों ऐसी चर्चा क्यों? दरअसल छत्तीसगढ़ में विधायकों की संख्या के आधार पर बारह से ज़्यादा मंत्री नहीं बन सकते।
बारह मंत्री और लगभग तीस से पैंतीस के करीब विभाग, अर्थात एक मंत्री के पास तीन तीन विभाग। डेढ़ साल से छत्तीसगढ़ में सारे मंत्री जी तीन से लेकर पांच विभागों का संचालन अकेले मंत्री जी के जिम्मे था। अब मंत्री जी के साथ सावन महीने में एक एक संसदीय सचिव जोड़ दिया गया। ऊपर से निगम मंडल अलग कर दिए गए। निगम मंडल में एक एक अध्यक्ष की नियुक्ति हो गई, सदस्यों की नियुक्ति हो गई। स्वाभाविक रूप से सत्ता के इस विकेंद्रीकरण से राज्य का बंटवारा हो गया। बड़ा राज्य, बड़े राज्य की टोटल जिम्मेदारी बहुत छोटे हिस्से में सिमट गई। तो चेहरों पे थोड़ा हवाइया दिखाना तो लाजिमी है। बहरहाल ये तो गॉसिप गोठ की बातें हैं। अंदाज गॉसिप गोठ में यही लगाया गया है। सच्चाई क्या है ये तो वही जाने जिनके चेहरे में हवाइयाँ लटकी हुई हैं। गॉसिप गोठ की अगली कड़ी, कांग्रेस चली भाजपा की राह पर। जी हाँ, कांग्रेस भी अब भाजपा की राह पर चल पड़ी है इस राज्य में। भाजपा की कट्टर विरोधी, पग पग पर विरोध करने वाली कांग्रेस भी अब भाजपा की राह पर चल पड़ी है। आप अंदाज लगा रहे होंगे संसदीय सचिवों की नियुक्ति। नहीं नहीं नहीं, हम संसदीय सचिवों की नियुक्ति की बात नहीं कर रहे हैं। फर्क इतना ही है कि भाजपा ने जो शीर्ष पर किया, कांग्रेस ने वह नीचे से शुरू किया है। गर्व की बात तो यह है कि गोबर खरीदी करने वाले और पच्चीस सौ रुपये प्रति क्विंटल की दर से धान खरीदी करने वाले भारत के प्रथम राज्य का खिताबधारी छत्तीसगढ़ राज्य में इसकी शुरुआत हुई है। कांग्रेस ने मार्गदर्शक मंडल बनाया है। मार्गदर्शक मंडल आप समझ गए ना, यह पचहत्तर पार का नहीं है। यह प्रयोग नगर पालिका निगम में किया गया है। वरिष्ठ पार्षदों और पूर्व पार्षदों को मार्गदर्शक मंडल में रखा गया है। मार्गदर्शक का दर्द वही जानते हैं जो इस मंडल में होते हैं। देखना दिलचस्प होगा कांग्रेस कहाँ तक सीढ़ी चढ़ पाती है। अब चलते हैं गॉसिप गोठ की अगली कड़ी। लॉकडाउन से न छूट से, कोरोना मरेगा बंदूक से। वाह, सभी सरकारें कोरोना से लड़ने और उसे खत्म करने का दावा कर रही हैं। एक बार फिर लॉकडाउन लगा दिया गया। यह प्रदेश स्तर का लॉकडाउन है। इस बार तो ऐसा लगा जैसे कोरोना को मारने के लिए लाट साहब ही काफ़ी हैं। काहे सफ़ेदी लाल बकबकिया रहे हैं कि कोरोना को ख़त्म करना ही है। लाट साहब तो कोरोना को चुटकी में बंदूकों से मार सकते हैं। यह बात जब फैली तो कोरोना वायरस भी क्वारंटीन हो गया। डर गया था बेचारा बड़ी बड़ी बंदूक और लाव लश्कर देखकर, क्योंकि जनता तो घूमते दिखाई दे रही है। पूरे एक हफ्ते में कोरोना को लाट साहब अपने लाव लश्करों से घूम घूम कर ख़त्म कर देंगे। बल्कि जनता को यह बात नहीं मालूम थी। वे तो लाट साहब का लाव लश्कर देखकर सोच रहे थे आखिर क्या हो गया, कहीं कोई गड़बड़ हो गई क्या। गॉसिप गोठ की अगली कड़ी, हम रोपा नहीं लगाएंगे तो तुम क्या खाओगे।
एक सप्ताह के लॉकडाउन को कड़ाई से पालन करवाने में शासन के बड़े साहबों ने कमर कस लिया है। जी हाँ, बेल्ट को टाइट कर लिया है। लेकिन इस लॉकडाउन से किसानों को छूट नहीं दी गई है, ऐसी जानकारी है। इसी के चलते एक किसान को पुलिस ने रोक लिया। पूछे जाने पर किसान ने कहा, वह किसानी कार्य से अपने खेतों में जा रहा है। पुलिस वालों ने उसे जानकारी दी कि किसानों के लिए छूट नहीं है। फिर क्या था, उनकी इस बात को कंफर्म करने के लिए उसने फ़ोन लगा दिया। छत्तीसगढ़ का किसान। अब जो बात पुलिस को समझ में नहीं आई, वह बात फ़ोन उठाने वाले उनके विभाग के कर्मचारी को समझ आ गई। किसान को फ़ोन पर जानकारी मिली कि आप किसानी कार्य के लिए जा सकते हैं। किसान ने कहा, यदि उसे फिर रोका गया तो वह क्या करेगा? उधर से जवाब आया, यदि रोके तो उन्हें कहना, हम रोपा नहीं लगाएंगे तो तुम खाओगे क्या? धन्यवाद।